Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. To the Point के अंदर आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड टॉपिक है। एक बेसिक एनिमल हस्बेंड्री स्टेटिस्टिक्स जो है वो रिलीज हुई हैं, तो हमने ये देखना है कि उसके अंदर बेसिकली वो चार मेजर एनिमल प्रोडक्ट्स के ऊपर कमेंट करते हैं। इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ रैंकिंग देखेंगे कि कौन सी स्टेट किस चीज में लीडर है प्रोड्यूसर में, राइट। तो इन केस अगर आपको कोई क्वेश्चन आता है प्रीलिम के अंदर और उसमें एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड कोई डेटा होगा तो this is the one जो आपको वहां पे पूछा जाएगा। तो इसके अलावा इससे बाहर एनिमल हस्बेंड्री के अंदर जो डेटा है वो नहीं पूछा जाएगा, पूछा जाएगा तो इससे इसके थ्रू पूछा जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम, बहुत ही सिंपल सी वीडियो है आज की हमारी, ज़्यादा कुछ है नहीं है इसमें आज। चलिए let's begin. Basic animal husbandry statistics कब के हैं ये? 2022, और ये रिलीज कब हुआ है? 23, यानी कि जो डेटा यूज हुआ है वो कब का हुआ? 22 का हुआ। चलिए <clears throat> किसने किया है ये? अब देखो बेसिक एनिमल हस्बेंड्री स्टैटिस्टिक है, राइट। तो कौन करेगा इसको? As simple as that is कि animal ministry of animal husbandry and fisheries. तो ये इसने इसको जो है आउट किया है। Has unveiled the department's annual publication basic animal husbandry statistics. ठीक है, एक होता है हमारा सर्वे जो कि 5 साल में होता है, राइट। एनिमल उसका स्टैटिस्टिक्स का जो सर्वे होता है वो 5 इयर्स वाला जो होता है, this is something different, it is basic animal husbandry statistics, है ना। और ये एक एनुअल पब्लिकेशन है। एक सवाल अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो एक सवाल आपका यहां से भी बन सकता है कि यार ये एनुअल सर्वे है, बाई एनुअल सर्वे है, ट्राई एनुअल सर्वे है, है ना, या 5 ईयर का सर्वे है। तो ये सब हमने ध्यान रखना होता है कि ये एक एनुअल पब्लिकेशन है जो कि ministry of animal husbandry and fisheries के अंडर में आता है, <clears throat> राइट। अब इसकी इंपॉर्टेंस देखिए, मतलब क्या होता क्या है इसमें। It is the primary source. तभी मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर कोई सवाल आता है और उसमें पूछता है कि which of the following state is the leader in egg production, right, तो जो डेटा उसमें हमने वहां पे कोट करना है तो यहाँ का डेटा होता है उसके अंदर, यहाँ के थ्रू हमने आंसर निकालना है, जो इसके थ्रू मिलेगा हमने उसके थ्रू वहां पे आंसर करना है। चलिए आगे चलते हैं। It is the primary source of data on livestock population, right, production, animal diseases, infrastructure and estimates of 4 major livestock products, जिनको MLPs भी बोलते हैं। मेजर लाइवस्टॉक प्रोडक्ट्स यानी कि MLPs कौन कौन से हैं? Milk, egg, meat and wool, right. तो ये चार प्रोडक्ट्स हैं। इस वीडियो के अंदर हम इन्हीं चार के लीडर्स जो हैं उनको देखेंगे और इनमें से दो को ये भी देखेंगे कि वो लास्ट ईयर के मुकाबले बढ़ा है या कम हुआ है। तो अगेन वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में आपको पूछा जा सकता है। और खासकर अभी HCS भी आने वाला है, है ना, हरियाणा का जो सिविल सर्विसेज है वो भी आने वाली है और I think उसकी डेट भी अनाउंस हो चुकी है।
तो ये वाले जो टॉपिक हैं वो उनको वहां पे पूछने की थोड़ी आदत है, तो आपको डायरेक्टली इसके थ्रू वहां पे सवाल देखने को जो है वो मिल सकता है। इन चारों के ऊपर डेटा पर आगे बढ़ने से पहले let me take small time to tell you about this course which is already going on. It is current affairs course for pre and mains for both offline as well as online, right? तो आप ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्मेट दोनों के अंदर जो है ये कोर्स अवेल कर सकते हो। To the point के अंदर क्या होता है कि यहाँ पे जो आप वीडियोस देखते हो they are only focused on prelims, कि प्री के अंदर क्या क्या प्रोबेबल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, और हफ्ते के अंदर इसके अंदर 3 वीडियोस जो है हम कवर करते हैं। उन 3 वीडियोस के थ्रू 3 टॉपिक्स आपके कवर होते हैं। But once you watch all of these videos, तो उसके बाद में आपको वो पर्टिकुलर टॉपिक जो है वो आपके हिसाब से आपके लिए पूरा डन हो जाता है, आपको उसके बाहर कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि आपका पूरा करंट अफेयर जो है वो डन हो जाए, राइट, तो this is the course which is going on. इसके अंदर बेसिकली आपकी 3 प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी के साथ हम चलते हैं। Number 1, you get weekly PDFs। ये आपके अभिपीडिया के अभिमन्यु के जो डैशबोर्ड के ऊपर जो है आपको ये वीकली पीडीएफ्स देखने को मिल जाती हैं और बहुत ही क्यूरेटेड कंटेंट इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। मल्टीपल सोर्सेज के थ्रू आपका कंटेंट लिया जाता है, मल्टीपल न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, ये वो जितने भी आपको सोर्सेज पता है, एंड उसके बाद में उसको क्रिएट किया जाता है। उसके साथ स्टैटिक रिसर्च जो लगती है बहुत ही प्रिसाइज फॉर्म में। फॉर एग्जांपल जैसे मिनिस्ट्री ऑफ एनिमल हस्बेंड्री इसके बारे में आया तो इसकी और कौन कौन सी रिपोर्ट्स इंपॉर्टेंट है, तो ये सब आपको उस पीडीएफ के अंदर एक ही साथ में मिल जाता है। और हफ्ते में एक पीडीएफ आती है तो आपको पूरे हफ्ते का करंट अफेयर जो है वो डन हो जाता है through multiple sources. Second, you get weekly classes. दो क्लासेस होती हैं, एक होती है आपके सैटरडे को और एक होती है आपके मंडे को, राइट, सैटरडे एंड मंडे। तो इसके अंदर क्या होता है कि आपका जो प्रीवियस वीक का जो करंट अफेयर है अप टू फ्राइडे, वो आपका सैटरडे एंड मंडे को कवर हो जाता है, और वैसे ही आने वाले टाइम का ऐसे एक एक हफ्ते का करंट अफेयर इन दो क्लासेस में कवर हो जाता है। एंड साल के एंड में आपके पास एक रजिस्टर बनता है और we claim that कि उस रजिस्टर के बाहर आपका सवाल नहीं आएगा, उस रजिस्टर के अंदर से ही सवाल आएगा। अगर यूपीएससी कुछ पूछता है, इन केस उसके बाहर से कोई सवाल आता है तो वो एक ऐसा सवाल होगा जिसको छोड़ना होगा, जिसको ऑल ओवर इंडिया कोई नहीं कर पाएगा, है ना, या फिर वो कोई बहुत ही ज़्यादा उसने क्लीशे सवाल पूछ दिया या बहुत ही ज़्यादा ऐसा सवाल पूछ दिया जिसको नहीं पता होता, जिसको नहीं अटेम्प्ट करना होता, वो सोर्सेज में आया ही नहीं, किसी सोर्स में, मेन स्ट्रीम सोर्स में आया ही नहीं, तो <clears throat> वो आपको इस क्लास के थ्रू कवर होता है, आपका रजिस्टर फॉर्म हो जाता है, प्लस आपको मेन्स के लिए सोचना आता है इसके अंदर। अल्टीमेटली वहां जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो बहुत जेनरिक से होते हैं, इतना ज़्यादा उसमें वो नहीं चाहिए होती, इतना आपको शायद सब्जेक्ट नॉलेज नहीं भी हो तब भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको सोचना आना चाहिए, आपको समझना आना चाहिए कि वो सवाल पूछ क्या रहा है, राइट। तो वो एक प्रोसेस है जिसको आप क्लासेस के थ्रू धीरे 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 बिल्डअप करते हो। तो ये एक ऐसी क्लास है जहाँ पे इसको खास फोकस में रख के जो है आपको कंटेंट जो है वो डिलीवर किया जाता है। Number 3, you get weekly tests.
आपको वीकली टेस्ट मिलते हैं। वीकली टेस्ट बेसिकली आपको पूरे हफ्ते के जो करंट अफेयर्स हैं उन्हीं के बेस के ऊपर उसी हफ्ते में आपको संडे को एक टेस्ट मिलता है और वो आप टेस्ट आप अटेम्प्ट कीजिए। तो बेसिकली ये तीनों दो ऊपर वाली दो चीजें हैं, ये आपको इसके थ्रू फोर्टिफाई हो जाता है, वैलिडेट हो जाता है कि आपने जो पढ़ा है आपको आता है, याद है। और इन तीनों के कॉम्बिनेशन से we can consider कि आपका जो करंट अफेयर्स है एज अ मॉड्यूल ये जो है वो डन हो गया है, राइट। एंड क्योंकि आप वीडियो यहां तक देख रहे हैं तो you get a 7 days free trial for this course as well. Link is in the description, please check it out. 7 दिन का फ्री ट्रायल है, आप कोर्स अवेल कीजिए, फिर आप डिसाइड कीजिए, पहले फ्री ट्रायल लीजिए फिर आप डिसाइड कीजिए कि कोर्स अवेल करना है या नहीं। एंड आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो all the best for that. ये आपकी तैयारी के अंदर डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा। चलिए अभी हम MLPs पे चलते हैं। 4 हमारे MLPs, milk, egg, meat and wool. चलो मेजर हाईलाइट्स देखते हैं। Total milk production in the country during 2021 is 221.06 million tons, right. हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि नंबर 1 प्रोड्यूसर कौन है। Top 5 major milk producing states, number 1 पे राजस्थान, राइट। मतलब अभी जब इसको हमने इस टॉपिक को क्लास में भी कवर किया था एंड हमने पूछा था क्लास के अंदर कि what do you think कि नंबर 1 स्टेट कौन सी है, तो किसी ने भी राजस्थान गेस नहीं किया था। इसका मतलब ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके अंदर आपका गेस वर्क नहीं चलेगा, राइट। राजस्थान किसी के दिमाग में ही नहीं आया कि एक इतनी सूखी सी स्टेट जो है वो नंबर 1 मिल्क प्रोड्यूसर हो सकती है, लेकिन डेटा ये बोल रहा है। तो इस पर्टिकुलर के ऊपर भी सवाल आने के चांसेस हैं क्योंकि ये काउंटर इंट्यूटिव है, आपकी इंट्यूशन आपको कुछ और बोल रही है और एक्चुअल में कुछ और है, तो ये थोड़ा सा काउंटर इंट्यूटिव है, राइट। Number 1 is Rajasthan. हम top 5 major milk producing states देख रहे हैं। Number 1 is Rajasthan, then we have Uttar Pradesh, then we have Madhya Pradesh, then we have Gujarat and then we have Andhra Pradesh. India के मैप पे अगर आपको एक कॉलम सा हाईलाइट होता हुआ दिख रहा है तो आप इमेजिन कीजिए उसको कि कौन कौन सी स्टेट्स हैं ये, है ना। We have Rajasthan, Uttar Pradesh, then we have उसके नीचे Gujarat, then we have Madhya Pradesh और then we have Andhra Pradesh, right. तो आपको ऐसा क्लस्टर सा बनता हुआ दिख रहा है कि मतलब इस एरिया में कोई बात है और यहाँ पे मैक्सिमम मिल्क प्रोडक्शन जो है वो <coughs> होती है। चलिए याद रखना है कि नंबर 1 पे राजस्थान है, भूलना नहीं है। ये आपको असेंडिंग ऑर्डर में लगाने को भी दे सकते हैं वहाँ पे, और खासकर हरियाणा का पेपर जो आने वाला है उसके अंदर भी आपको ये ऐसी असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में Rajasthan, then we have Uttar Pradesh, then we have Madhya Pradesh, then we have Gujarat, then we have Andhra Pradesh. मतलब we have RUMGA, Runga, है ना। तो आप इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं, RUMGA।
चलिए आगे चलते हैं, टोटल एग प्रोडक्शन देखते हैं। In the country is 129.60 billion numbers, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वाला डाटा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वाला इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि top 5 major egg producing states कौन सी है। नंबर 1 पे we have Andhra Pradesh, then we have Tamil Nadu, then we have Telangana, then we have West Bengal and then we have Karnataka. अगर आप नोट्स बना रहे हो तो आप इसको लिख लीजिए, आपको परसेंटेज याद करने की जरूरत नहीं है। इन केस अगर आप याद रख सकते हैं तो वेल एंड गुड है, नो हार्म इन that. अगर आप आंसर में कहीं कोट कर दोगे इसको और विद परसेंटेज तो डेफिनेटली आपको थोड़े ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से वो यही है कि असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना और ये सब। तो number 1 Andhra Pradesh, then we have Telangana, then we have Tamil Nadu, then we have Telangana, then we have West Bengal and we have Karnataka. Next देखते हैं हम टोटल मीट प्रोडक्शन। ये नहीं है, this has increase total meat production. ये वैसे भी देखने को मिला है कि कोविड के बाद से थोड़े से लोग ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं एंड प्रोटीन के लिए वो मीट सोर्सेज की तरफ थोड़ा सा झुकाव बढ़ता जा रहा है लोगों का, तो उसी का ये आपको नतीजे देखने को मिल रहा है। This has increase by 5.62% as compare to the previous year. 5.62% का राइज एक सब्सटैंशियल राइज माना जाता है। चलिए top 5 major meat producing states देखते हैं। नंबर 1 पे भी है महाराष्ट्र, नंबर 2 पे भी है उत्तर प्रदेश। ये भी आपको सरप्राइजिंग लगेगा कि महाराष्ट्र नंबर 1 पे, नंबर 2 पे उत्तर प्रदेश है। नंबर 3 पे भी है West Bengal, then we have Andhra Pradesh and last में we have Telangana, right. Simple enough, we have Maharashtra, then we have Uttar Pradesh, then we have West Bengal, then we have Andhra Pradesh and then we have Telangana. Top 5 आपको याद रखने की जरूरत नहीं है वैसे, पर आप नंबर 1 जरूर याद रखिए। और अगर यूपीएससी थोड़ा उसको खेलने की आदत है तो वो 2 या 3 तक जाता है, तो आप एटलीस्ट टॉप 3 जो है वो आप जरूर इसको जो है याद करके रखिए फॉर यूपीएससी। लास्ट देखते हैं हम total wool production. Total wool production in the country during 21-22 is 33.13 thousand tons. देखते हैं this has declined by 10.30%, right. Wool production decline हुई है, मीट प्रोडक्शन बढ़ी है, राइट। चलिए आगे चलते हैं, top 5 major wool producing states. अब यहां पे भी आपको थोड़ा कैच देखने को मिलेगा कि ये भी नंबर 1 पे राजस्थान है according to the data, right. और कौन सा राजस्थान था? मिल्क प्रोड्यूसिंग। तो राजस्थान में मिल्क और वूल दोनों ज्यादा है, यानी कि इसकी मीट प्रोडक्शन थोड़ी सी कम होगी। Then we have Jammu and Kashmir, wool है ना, then we have Gujarat, then we have Maharashtra and then we have Himachal Pradesh at the 5th position, right. तो आपको यहाँ पे भी जो याद रखने की जरूरत है वो आपको राजस्थान याद रखने की जरूरत है और जम्मू और गुजरात तक याद रखिए। और एक है कि हिमाचल प्रदेश 5वें नंबर पे, पहले नंबर पे नहीं है, राइट।
That is all in today's video. Thanks for watching, and let me tell you about this platform. Abhimanyu IAS is a platform which prepares you for your UPSC and various PCS examinations. It has more than 23 years of experience in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999. My name is Rohit Garcha. Thanks for watching. This is To The Point.